आप सबी वेलकम बैक तो मैं चैनल और अभी हम लोग का सारा काम हो चुका है और वैसे तो अभी हम लोगोंने नाश्टा वगेरा तो करी लिया है और अभी तो पता है कितना टाइम हो जाता है क्योंकि ठंड का टाइम है नाने में भी थोड़ा लेट होई जाते हैं बच्चों को भी थनी जलदी नहीं निला सकते हैं क्या है कि सबसे ऊपर है तो वहां तो बहुत ही ज़्यादा हवा चलती है इसलिए मैं लेट ही निलाती हूं फिर उसके बाद निलाने के बाद फिर हम लोग खाना पिना घाते हैं और अभी तो खाना वगीरा मुझे बनाना था बस अब में बना भी आता लगा इसमें मैं बस अब लेने जाली है और बच्चों ने भी पढ़ाई वगेरा भी कर ली है और फिर अब बस हम लोग खाना खाने वाले थोड़ी देर बाद और आसको कुछ ऐसा इस्पेशन नहीं बनाया है दाल वगेरा रखी हुई थी बस अब सबजी बनाई है आलू और बैंगन की बस अब वही हम ल इस पेशहां आफिए बच्चे मस्ती कर रहे हैं और यह बहुत जादा मस्ती कर रहे हैं एक बोल बजा रहा है दो बच्चे डान्स करते हैं तिकाओ मैं यह एक बजा रहा है या यह देखिए बच्चों ने क्या बनाया है कौन सी ड्राइंग बनाई है और यह परी को सिखाया है भाईया ने इन्होंने रात में सिखा था पर परी सो गई थी तो परी को आप सिखा दिया है उसके भाईया ने दिखाओ यह परी आभी दिखाओ जाओ खेलों अभी बच्चे वगेर अभी अपनी ट्राइंग वगेरा कर रहे हैं क्यूंकि बच्चों को जो करना करना चाहते हैं करने देना चाहिए लगें मैं नवया को देख नहीं है पता निन लोग क्या है कि मश्रिया अगिरा रहे थे और कि और हो सकता है कि भी गुसता हो गई मतलब हुगो मतलब है बेठ गई होगी हो जो प्रकष इस ये तो फिर कि यह पूर रूमिह महा जा चले हैं तो बस उस इसाग है कि अधर बना लोटे के बच्चुके हैं शायद चार बच्चुके हैं क्योंकि अभी मुझे भी नहीं पता कि टाइम मगेरा क्या हुआ है तो चार बच्चुके और ये मैंने साड़े बार बजे से क्योंकि आज मैं कुछ साड़ी पहनी हैं क्योंकि मुझे लग ऑघ रहा है कि आज मैं रख साड़ी पहनू हैं कि अर फिर अब फिर अभी देखें कितनी दूप है 4 बच्चुके बहुत ऑ तो बहुत ज् gagब दोपै और यह जो फुद्अ में पहनी हूँ यह थोड़ा सा नीकुन ऑब मुझे अब चूब रहा है क्यों कि अब चूब रहा है और प्र उसके現在 में चाही फाल पीएंगे और जब तक रा शाम का टाइम हो जाएगा कुछ खाना पीना बनाएंगे और फ्री हो जाएंगे फिर मैंने खाना बनाना स्टार्ट कर दिया है अभी मैं डाल के लिए तडका लगा रही हूं और मैंने आज चनी की दाल बनाई है अभी रात के बच गये हैं साड़े आट बच चुकी है और मेरा खाना पीना सब कुछ हो चुका है बच्चों का भी हो चुका है क्योंकि ठंड का टाइम है तो थोड़ा सा जल्दी करना पड़ते हैं भूख भी जल्दी लगने लग जाती है तो फिर अभी दीदी आए नहीं है अब आने वाले हैं और उसके बाद मेरे हजबेंट थे वो भी काम से बाहर गए हुए हैं तो बस अब आ जाएंगे आदे पुन घंटे के अंदर दोनों और फिर उसके बाद बच्चों को थोड़ा बहुत पढ़ाएंगे और फिस होने का टाइम हो जाएगा अगर आप लोग को मेरे वीडियो अच्छे लगते पसंद आते हैं तो आप लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइ अब लिवालो का वी देहन रखिए गाव